नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी में पाठ नौ, जो पहेलियाँ है, उलझन सुलझन। मनोरंजन के कई साधन हैं और उनमें पहेलियों को बुझा, बुझना भी एक है। पहेलियाँ बुझाना एक कला है। पहेलियों से छात्रों की तर्क तथा विचार शक्ति का विकास होता है और इन्हें बुझने से हमारी सोचने की शक्ति बढ़ती है। कल्पना को उड़ान भरने का अवसर मिलता है और बढ़िया मनोरंजन होता है। उलझन सुलझन पाठ का यही हेतु है। यहाँ पे पहेली दी गई है। पहली है कि एक फूल काले रंग का सिर पर सदा सुहाता, तेज धूप वर्षा में खिलता, छाया में मुरझाता। यानी कि काले रंग का एक फूल है, वह सिर यानी कि मस्तक पर होने पर बहुत अच्छा लगता है, सुहाता यानी कि अच्छा लगता है। वह तेज धूप और बारिश में खिलता है और छाया में वह सूख जाता है। तो उसका जवाब है छाता। दूसरा है चोर नहीं डाकू नहीं, यानी कि न वह चोर है न डाकू, नहीं कहीं की रानी और वह कहीं की रानी भी नहीं है। बत्तीस सिपाही घेरे रहते और उसे बत्तीस सिपाही सदा घेरे रहते हैं। तन मन पानी पानी और उसका तन और मन पानी से भरा रहता है, तो उस वह है जीप। तीसरा है कि नाम मेरा तीन अक्षर का, यानी कि मेरा नाम तीन अक्षर का है, रहने वाला सागर तट का और मैं समुद्र के किनारे रहता हूँ, खाने में आता हूँ काम, बोल बोलो बच्चों मेरा नाम, और खाने में मेरा उपयोग होता है, बच्चों बताओ मेरा नाम मेरा नाम क्या है, तब तो वह है नमक। फिर आगे है कि आदि कटे तो दशरथ सुत होता। आदि यानी कि आरंभ यानी कि शुरुआत कि मेरे नाम का पहला अक्षर कट जाए तो मैं दशरथ सुत, सुत यानी कि बेटा, दशरथ का बेटा बनता हूँ। मध्य कटे तो आम, और मध्य यानी कि बीच, बीच का अक्षर कट जाए तो आम बनता हूँ। अंत कटे तो काटू लकड़ी, यानी कि अंत का अक्षर कट जाए तो मैं लकड़ी काटने का औजार बन जाऊँ। बोलो मेरा नाम, तो बोलो मेरा नाम क्या है, तो वो है आराम। फिर आगे है कि दो सखियाँ दोनों चंचल, फिरती फाटक खोले। दो सखियाँ हैं और दोनों बड़ी चंचल है, फिरती फाटक खोले तो वो फाटक खोलकर घूमती रहती है।
सो जाए तो सपने देखे, वे सो जाने पर सपने देखती है। हंसे खुशी में दुख में रोले, और वे खुशी में हंसती है और दुख में रोती है। तो क्या? तो आंखें। फिर है आगे कि दादा है पर दादी नहीं, बाई है पर बहन नहीं, नौ है पर दस नहीं, रोजी है पर रोटी नहीं। यानी कि दादा है पर दादी नहीं है, भाई है पर बहन नहीं, यानी कि दादा है दादी नहीं और भाई है पर बहन नहीं, तो दादा है और भाई है। नौ है पर दस नहीं, रोजी है पर रोटी नहीं, यानी कि नौ है पर दस नहीं है और रोजी है पर रोटी नहीं, यानी कि दादा है, भाई है, नौ है और रोजी है। तो इससे नाम बनता है कि दादा भाई नौ रोजी। आगे है सातवां कि नीचे दिए गए चित्रों में चित्र के शब्द ढूंढिए। तो यहाँ पे दो अलग अलग चित्र दिए गए हैं, तो इसमें शब्द छिपे हैं। तो कौन से शब्द छिपे हुए हैं? तो पहले में दिखता है सारंगी और दूसरे में दिखता है मोर। आगे है शब्दार्थ है तो सिर तो मस्तिष्क, सूत तो पुत्र, तट तो किनारा और आदि तो प्रारंभ। अभ्यास है कि नीचे दिए गए शब्द के उत्तर मिले ऐसी पहेलियां बनाए। तो पेड़ है, इसमें पहली है पेड़। तो जिंदा हूँ पर चलता नहीं, बिन मौसम के फलता नहीं, छाया सबको देता हूँ, कीमत कुछ नहीं लेता हूँ। फिर आम से कहते हैं मुझको सरताज, सभी फलों का मैं सर सरताज। कहते हैं मुझको रसराज, सभी फलों का मैं सरताज, कोई चूस चूस कर खाता, कोई रस निकाल कर पीता। बतला दो यदि मेरा नाम तो पाओ अच्छा इनाम। फिर है बारिश। तो बारिश से बनती है कि अंबर से धरती पर आती, रिमझिम रिमझिम गाती गाती, दादी मेरी सागर की बाप, बादल है मेरे माँ बाप। फिर है हाथी। तो मुंह जैसे गणेश भगवान, पशुओं में सबसे बलवान, पेड़ के पत्ते खाकर जीता, दस दस बाल्टी पानी पीता। आगे है मोर। तो सरस्वती माता का वाहन, सांपों का मैं कट्टर दुश्मन, गटा देख पागल हो जाता, थिरक थिरक कर नाच दिखाता।
फिर है मोबाइल तो छोटी सी है मेरी काया, मगर बड़ी बातों की माया। बतलाइए खूब छुट्टी में, दुनिया कर दी मुट्ठी में। आगे है बादल तो तीन अक्षर का मेरा नाम, पानी देना मेरा काम। प्रथम कटे तो दल बन जाओ, अंत कटे तो बाद बन जाओ। मध्य कटे तो बाल बनूं मैं, कर लो तुम सब मुझको याद। प्रश्न दूसरा है कि नीचे दी, नीचे दिए गए चित्र में हमारे किन देशभक्तों की तस्वीरें उभरती है, खोजिए और लिखिए। तो यहाँ जो पेड़ का चित्र दिया गया है तो उसमें सबसे ऊपर है गांधी जी और गांधी जी के सामने दिखाई देते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। फिर सरदार वल्लभ भाई के नीचे है सुभाष चंद्र बोस। फिर सुभाष चंद्र बोस के नीचे जो चित्र दिखता है वह है भगत सिंह और भगत सिंह के सामने जो दिखता है वह है डॉक्टर राधा कृष्ण। फिर गांधी जी के नीचे जो चित्र दिया है वह है लोकमान्य तिलक और उसके नीचे जो है वह है लोकमान्य तिलक के नीचे का चित्र है वह है लाल बहादुर लाल बहादुर शास्त्री। आगे है प्रश्न चौथा है कि यहाँ पे इस चित्र में च से शुरू होने वाली कितनी चीज़ें हैं? तो यहाँ पे च से शुरू होने वाली चीज़ें तो हैं चमगादड़, चरखा, चटाई, चप्पल, चिड़िया, चूल्हा, फिर है चद्दर, चाकू, चोटी, चौराहा, चिमटा, चौरस, चश्मा है, चाय है, चाँद, चक्की, चप्पू, चित्र, चौका, चारपाई और चरखी। ओके। आगे है कि स्वाध्याय है तो स्वाध्याय में म से शुरू होने वाली कितनी चीज़ें हैं? तो यहाँ पे म से शुरू होने वाली चीज़ें में है, पहले है मंदिर है, मस्जिद है, मोटर है, मीनार है, फिर माता जी है, मजदूरन है, मीरा है, मंजीरा, मदारी, मगर, मूली, मशीन।
मछली, माता, मुर्गा, मकान, मोची, मोर, मरीज, मौलवी है, मुरली है, मृदंग है, मटकी है और माला है। फिर आगे है कि यहाँ पे देखो कि चित्र बनाकर, चित्र पहचान कर उसके गुजराती और हिंदी नाम लिखिए। फिर तो इसमें पहला है जो है चित्र है वृषभ का, तो उसे गुजराती में भी वृषभ ही कहते हैं। फिर दूसरा है शंख और तीजा तीसरा है कि वहाण यानी कि जहाज।